Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम एक बहुत ही सुंदर सा मिरर वर्क वाला neck design बनाना सीखेंगे और बहुत ही खूबसूरत लगता है ये neck design बनने के बाद। और इसको हम बनाएंगे gota पट्टी के साथ। तो मैंने यहाँ पर gota पट्टी ले ली है, कुछ mirror bands और मिरर्स ले लिए हैं। और इसके लिए मैंने देखिए बिल्कुल सिंपल प्लेन कुर्ती की कटिंग कर ली है। बिल्कुल प्लेन कपड़े से हम ये मिरर वर्क वाला डिजाइन बनाने वाले हैं। तो कोई भी सिंपल या फिर प्रिंटेड कुर्ता भी आप इस डिजाइन को बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर प्लेन कपड़े से आपको बहुत ही खूबसूरत सा neck design बनाना दिखाने वाली हूँ। सिंपली यहाँ पर हमने कुर्ती की कटिंग कर ली है अपने नाप के अकॉर्डिंग और नेक की चौड़ाई भी यहाँ पर देखिए हमने 3 इंच रखी है। फ्रंट वाले पार्ट पर हम डिजाइन बनाएंगे। तो देखिए इसके लिए हमने यहाँ पर ये सेम कलर का कपड़ा ले लिया है। इसकी लंबाई हमने यहाँ पर 16 इंच रखी है और चौड़ाई आपको देखिए 10 इंच रखनी है। अब इस कपड़े के ऊपर हम देखिए फ्यूजिंग पेपर लगा लेंगे। इससे जो डिजाइन है और जो हम gota पट्टी लगाएंगे वो बिल्कुल अच्छे से लगा रहेगा और काफी अच्छे से आपका फिनिशिंग से नेक बनकर आएगा। तो इस तरीके से ये देखिए एक साइड से चिपकने वाला ये फ्यूजिंग पेपर होता है, इसको पेपर पेस्टिंग भी कहते हैं। तो एक साइड से ये चमकता, जिस साइड से ये चमक रहा है उस साइड की तरफ आपको कपड़े की तरफ रखना है और इसके ऊपर हम प्रेस की हेल्प से इसको चिपका लेंगे। देखिए फ्यूजिंग पेपर को हमने बिल्कुल अच्छे से लगा लिया है। अब इसको हम सीधा कर लेंगे और इस पर हम gota पट्टी के लिए निशान लगाएंगे। तो देखिए नीचे की साइड की तरफ से हम 2-2 इंच की दूरी पर इस तरीके से पूरे में निशान लगा लेंगे और इस साइड की तरफ भी हम निशान लगा लेंगे। इस साइड भी आपको 2-2 इंच की दूरी पर ही निशान लगाना है। देखिए हमने चारों साइड्स पर निशान लगा लिए हैं। अब इन निशानों को हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर एक स्ट्रेट स्केल की हेल्प से बिल्कुल कोने से आपको इस तरीके से तिरछा रखते हुए सारी लाइंस को मिला लेना है। और अब दूसरी साइड की तरफ से भी इसको क्रिस क्रॉस करते हुए आपको इसी तरीके से पूरी लाइंस को मिला लेना है। तो यहाँ पर आपका एक पूरा क्रिस क्रॉस करता हुआ जाल जैसा डिजाइन बनेगा। सो फ्रेंड्स देखिए हमने पूरे कपड़े पर बिल्कुल अच्छे से निशान लगा लिए हैं। अब इन्हीं लाइंस पर हमें gota पट्टी को स्टिच करना है। तो जस्ट सिंपली जो हमने लाइन बनाई है इसके ऊपर इस तरीके से gota पट्टी को रखेंगे और इसके बिल्कुल बीचों बीच में हमें सिलाई लगानी है। अभी देखिए हमने मशीन में बिल्कुल सिंपल तरीके से धागा डाला हुआ है और gota लगाने में थोड़ा सा वक्त लगता है क्योंकि gota पतला होता है और उसको बार बार सीधा करके हमें लगाना पड़ता है। तो आज मैं आपको बहुत ही इजी और आसान तरीका भी बता देती हूँ कि आप gota बहुत ही जल्दी और आपका टाइम भी बहुत बचेगा इसमें, तो आप कैसे लगा सकते हैं। तो देखिए जो हमारा ऊपर की तरफ ये वाला पॉइंट है जहाँ से हम धागा सबसे पहले डालते हैं अपनी मशीन में, तो यहाँ से आपको अपना gota ले लेना है और इस वाले निशान से इस तरीके से निकालना है आपको gota.
और सिंपली अब नीचे की तरफ से निकाल लेना है। ये जो हमारे सिंपली जैसे हम धागा डालते हैं बिल्कुल वैसे ही रखना है। अब आपको गोटे को देखिए इस तरीके से सुई के नीचे डालना है और इसको हम देखिए इस तरीके से बिल्कुल सीधा कर देंगे। सुई की तरफ से आपको इसे सीधा कर देना है, ऊपर की तरफ से थोड़ा सा टाइट रहेगा। अब इसको हम कपड़े पर लगाएंगे तो गोटे को थोड़ा सा आगे की तरफ निकाल दीजिए और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। जैसे हम सिंपली अब सिलाई लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको सिलाई लगाना है। इससे आपका ये होगा कि जो आपका gota है वो साथ के साथ चलता रहेगा और आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं होगी और आपका टाइम भी काफी बच जाएगा, gota बहुत जल्दी लग जाएगा। तो इस तरीके से हम पूरी लाइंस पर गोटे को अच्छे से स्टिच कर लेंगे। बखिए को आप थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए, इससे जो हमारा gota होता है वो थोड़ा सा पतला होता है तो वो सिकुड़ने का डर रहता है। तो आप थोड़ी सी बखिया को एक पॉइंट बड़ा कर लीजिए और पूरे में सिंपली हम जैसे सिलाई लगाते हैं वैसे ही पूरे में गोटे को लगा लेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए हमने पूरे में बिल्कुल अच्छे से गोटे को लगा लिया है और पूरे में देखिए इस तरीके का जिगजैग जैसा हमारा डिजाइन बन गया है। अब इसके कॉर्नर्स पर भी हम देखिए इस तरीके की गोटे वाली लेस लगाएंगे, इसको हम नोक वाली लेस भी कहते हैं। तो जस्ट सिंपली देखिए इसके तीन साइड पर हम ये लेस लगाएंगे क्योंकि ऊपर वाली साइड हमारा नेक बन जाएगा और ये वाला साइड हमारी कंधे की सिलाई में चला जाएगा। गोटे की देखिए ये वाली सीधी साइड है तो कपड़े के ऊपर आपको उल्टा करके इसे इस तरीके से रखना है और यहाँ पर बिल्कुल सीधी सिलाई लगाएंगे और ऐसे ही नीचे की साइड पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल सिंपली आपको सीधी सिलाई लगाते हुए और गोटे को घुमाते हुए तीन साइड पर सिलाई लगा लेनी है।
तीनों साइड की तरफ देखिए हमने इसको पट्टी को लगा दिया है। अब इस पट्टी को देखिए उल्टी साइड की तरफ आपको इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे तो जो हमारा नोक वाला पार्ट है वो देखिए इस तरीके से ऊपर की तरफ आ जाएगा। और इस तरीके से अंदर करते हुए हम यहाँ पर बिल्कुल किनारे किनारे पर सिलाई लगाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने साइड्स को बिल्कुल अच्छे से फोल्ड करते हुए ये कोने पर gota पट्टी भी लगा लिया और ये बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। देखिए हमारा पैच बनकर रेडी हो गया है। इसमें जो हम मिरर वर्क करेंगे वो हम बिल्कुल एंड में करेंगे। तो अब इसको हम देखिए कुर्ती पर लगाएंगे। ये देखिए हमने कुर्ती ले ली। अब इस पैच को देखिए इस तरीके से बिल्कुल बीचों बीच में से हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पर आपको एक छोटा सा कट लगाना है। ये देखिए यहाँ से बिल्कुल सेंटर टू सेंटर इसको मिलाते हुए रखेंगे और बिल्कुल किनारे किनारे पर सिलाई लगाते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमारा जो नेक पैच जो हमने बनाया है वो कुर्ती के साथ अटैच हो जाए। ये देखिए कुर्ती पर हमने पैच को बिल्कुल अच्छे से लगा लिया है। अब इस पर हम नेक बनाएंगे। तो देखिए नेक बनाने के लिए अगेन मैंने ये पेपर पेस्टिंग ले ली है और इसको हम पहले बीचों बीच में से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए पहले नेक की चौड़ाई के निशान लगाएंगे। तो नेक की चौड़ाई यहाँ पर हम रख रहे हैं 3 इंच। इस तरीके से 3 इंच पर निशान लगा लिया। अब यहाँ से गहराई के निशान लगाएंगे। तो लंबाई हमें रखनी है अपने नेक की 7 इंचेस। तो 7 इंच यहाँ पर हमने निशान लगा दिया। नीचे की साइड की तरफ भी हम 3 इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से आ गया। अब यहाँ पर देखिए हम ऐसे एक कर्व बनाएंगे और यहाँ से देखिए अंदर की तरफ करीब आधे इंच अंदर की तरफ एक निशान लगाएंगे और इस तरीके से इसको देखिए वी शेप देंगे। यहाँ पर ज्यादा गहरा आप यहाँ पर मत कीजिएगा इसे, वरना ये बहुत ज्यादा गहरा हो जाता है तो ये अलग ही शेप बन जाती है। यहाँ पर आधा इंच गहरा किया है हमने। अब देखिए पूरे में 1-1 इंच की चौड़ाई ले लेंगे और अपने नेक की हम कटिंग कर लेंगे।
तो ये देखिए नेक की कटिंग भी हमने कर ली है और अब इसको हम कपड़े के ऊपर लगा लेंगे। और ये देखिए नेक को हमने कपड़े के ऊपर लगा लिया है और इसको साइड की तरफ से फोल्ड भी कर दिया है। अब सिंपली जैसे हम अपना गला बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हम इसे बना लेंगे। कुर्ती के ऊपर रखते हुए कुर्ती की सीधी साइड आपको नेक को रखना है और सिंपली जो बुकरम के साथ साथ में हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। अब अंदर के एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर देंगे और यहाँ पर देखिए छोटे छोटे कट्स लगाकर इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने नेक बनाकर भी बिल्कुल अच्छे से रेडी कर लिया है। अब इस पर हम मिरर वर्क करेंगे। तो उसके लिए देखिए मैंने ये कुछ mirror bands ले लिए हैं और ये मैंने कुछ मिरर्स ले लिए हैं, प्लास्टिक मिरर्स हैं, ये सिंपली आपको मार्केट से मिल जाएंगे। और अब इसको हम पेस्ट करेंगे। तो ये जो हमारे सारे ब्लॉक्स हैं इन्हीं के बीच में हमें इसे लगाना है। तो इसको चिपकाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर ये Fabric glue, जिससे कि जब आप अपनी कुर्ती को वॉश भी करें तो भी ये mirror bands निकले ना। तो जस्ट सिंपली हम इस तरीके से इसके बिल्कुल बीचों बीच में इसको लगाएंगे और आप एक मिरर ले लीजिए। मिरर चिपकाने के बाद अब इस तरीके से इसके दोनों पूरे साइड्स पर इस तरीके से ग्लू लगाएंगे। और अब देखिए ये जो मिरर बैंड है इसको हम सिंपली इस तरीके से इसके ऊपर रखें। तो देखिए अब सारे बॉक्स पर हम इसी तरीके से मिरर और mirror bands लगा लेंगे। सो फ्रेंड्स ये देखिए हमने पूरे नेक पर मिरर को लगा के बिल्कुल अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और येलो के साथ ये मल्टी कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो इसी के साथ साथ मैं आपको इसकी स्लीव का डिजाइन भी बनाना सिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहले ही स्लीव्स की कटिंग कर ली है। बाजू के बॉटम पर भी हम पैटर्न बनाकर लगाएंगे। तो देखिए पैटर्न बनाने के लिए मैंने ये पेपर फ्यूजिंग को सेम कलर के कपड़े पर लगा लिया है और दोनों साइड से देखिए हमने आधे आधे इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है और बुकरम की जो लंबाई रखी है मैंने वो देखिए 2 इंच रखनी है आपको। तो ये हमने पूरा इस तरीके से रेडी कर लिया है। सिंपल सीधी पट्टी कट करके कपड़े के ऊपर लगाई है। अब देखिए इसके ऊपर भी हम 2-2 इंच की दूरी पर निशान लगा लेंगे।
यहाँ पर भी देखिए हम तिरछा तिरछा करते हुए gota पट्टी लगा लेंगे और कपड़े से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखते हुए हम gota लगाएंगे। और दूसरी साइड की तरफ भी देखिए क्रिस क्रॉस जैसा पूरे में डिजाइन बना लेंगे। अब इसको हम स्लीव्स पर लगाएंगे, तो उल्टी साइड की तरफ से स्लीव्स के रखना है आपको। इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुल बुकरम के सीध में आपको सिलाई लगानी है। अब इसको हम सीधी तरफ पलट देंगे और इसके ऊपर बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगाएंगे। अब देखिए ऊपर वाली साइड की तरफ भी हमें देखिए अंदर करते हुए सिलाई लगानी है। तो ये जो हमने नोक वाली लेस है आपको ऊपर की साइड की तरफ लगानी है। तो पूरे कपड़े को थोड़ा थोड़ा अंदर करते जाइए और नोक वाली लेस को बिल्कुल सीधे सीधे हम लगा लेंगे। अब सिंपली ये जो हमारे बॉक्सेस बने हैं इनके अंदर हम ये मिरर और mirror bands लगा लेंगे और इस तरीके से हमारी पूरी स्लीव्स का डिजाइन बनकर रेडी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने पूरा नेक और स्लीव्स का डिजाइन बनाकर बिल्कुल रेडी कर लिया है और ये बहुत ही ज्यादा प्रीटी लग रहा है। दोनों का कॉम्बिनेशन काफी ज्यादा खूबसूरत लग रहा है और gota पट्टी के साथ ये mirror work वाला डिजाइन बनाना बहुत ही ज्यादा ईजी है। सो फ्रेंड्स, I hope कि आप लोगों को ये neck design with sleeves पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, TikTok, Facebook and Instagram. So उन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज, बाय बाय।